Hello everyone, I welcome you all to my YouTube channel. जैसे कि हम william Shakespeare के प्लेस की समरी को डिस्कस कर रहे थे, तो आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। तो नेक्स्ट प्ले हम william Shakespeare का देखते हैं, asyoulikeit. तो इसमें ये शेक्सपियर ने पुरितन्स के ऊपर अटैक किया था। पुरितन जो थे वो थिएटर के अगेंस्ट थे और वो बाइबल के क्लोज थे, तो इसमें शेक्सपियर ने उन्हीं के ऊपर अटैक किया था। इसमें एक इम्पॉर्टेंट कोट है, sweet are the uses of adversity, जो कि, अ, ड्यूक सीनियर ने कहा था। और इसमें जो रोजालिंड है उसकी मदर का नेम नहीं दिया हुआ, और जो शेक्सपियर है उसने खुद इसमें एडम का रोल प्ले किया था। तो इस स्टोरी में फ्रांस के अंदर एक ड्यूकडम था जिसका ड्यूक के बहुत अच्छा था, बहुत लॉयल ड्यूक था, और उसको उसका भाई जो फ्रेडरिक होता है वो वहाँ से निकाल देता है उसको और ख़ुद ड्यूक बन जाता है। और फ्रेडरिक की एक बेटी होती है सीलिया, और जिस ड्यूक को उसने नि-, जो अपने भाई को निकाल दिया होता है उसका, उसकी एक बेटी होती है रोजालिंड, और वो रोजालिंड को नहीं निकालता क्योंकि उसकी जो, अ, बेटी होती है सीलिया उसके साथ रोजालिंड के बहुत अच्छे संबंध होते हैं, मतलब वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं, दोनों कज़न्स एक दूसरे के बिना नहीं रहती। तो जो फ्रेडरिक है वो रोजालिंड को उसके बाप के साथ नहीं निकालता। तो कभी-कभी रोजालिंड जो है वो बहुत दुखी हो जाया करती थी अपने बाप को लेके, पर सीलिया जो है वो उसे सिंपैथी दिया करती थी। तो एक बार ही सीलिया उसे कहती है कि चलो हम कोर्ट में चलते हैं रेसलिंग देखने के लिए। तो जब वो वहाँ कोर्ट में जाती है रेसलिंग का मैच देखने, तो वहाँ पे एक साइड तो एक बहुत ताकतवर सा पहलवान होता है और दूसरी साइड एक यंग लड़का होता है। तो वो देखते हैं कि, अ, ये तो वैसे ही हार जाएगा, तो वो उससे कहती भी हैं कि तुम, अ, मत लड़ो। तो पर जो यंग लड़का होता है उसे अच्छा भी लगता है कि किसी को मेरी फ़िक्र है, पर वो कहते हैं मैं कि मैं तुम्हारी ये बात नहीं मान सकता, पर इतना है कि मेरी आपकी ब्लेसिंग्स मेरे साथ हैं। तो जब, अ, रेसलिंग होती है तो वो जो ताकतवर पहलवान है उसको वो जंग लड़का हरा देता है। तो सारे बहुत हैरान होते हैं और जो ड्यूक फ्रेडरिक होता है वो भी उसकी प्रशंसा करता है और उससे पूछता है कि तुम कौन हो। तो वो कहते हैं कि मैं sir Roland D, D boy का छोटा लड़का हूँ। तो जब ड्यूक फ्रेडरिक उसका नाम सुनता है तो उसे पता चलता है कि जो उसका भाई है जिसको उसने निकाल दिया था उसका एक बहुत अच्छा फ्रेंड था, तो ये उसका बेटा है। तो जब फ्रेडरिक जी सुनता है तो उसको अच्छा नहीं लगता है क्योंकि लोग तरह-तरह की बातें बना रहे होते हैं कि कैसे इसने अपने भाई को निकाल दिया, और रोजालिन जो होती है उसके बारे में बोलते हैं कि कितनी अच्छी लड़की है और इसके साथ ऐसे किया, उसको सबकी सिंपैथी मिलती है। तो वो जो है फ्रेडरिक जो है वो परेशान हो जाता है। तो फिर वो ये फैसला करते हैं कि मैं रोजालिन को भी यहाँ से निकाल दूंगा। तो फिर वो उसको कहता है कि कल तुम यहाँ से चले जाना। तो सीलिया जो है वो अपने बाप को कन्विंस करने की कोशिश करती है कि ऐसा मत करो, पर उसका फादर नहीं मानता। वो कहते हैं कि तुम्हें पता है कि तुम इसका करके ही लोग तुम्हें भी पसंद नहीं करते।
फिर जब रात होती है तो दोनों चली जाती हैं फॉरेस्ट ऑफ एडन की ओर, और जो रोजालिन होती है वो लड़के का भेस बदल लेती है और अपना नाम गैनीमेड रखती है, और जो सीलिया होती है वो अपने लिए एलिना का नेम चूज़ करती है।
और जब वो फॉरेस्ट में जाती है तो वहाँ पे वो भूखे प्यासे इधर उधर घूम रही होती है, उनको कुछ भी खाने को नहीं मिलता। तो फिर उनको एक शेपर्ड मिलता है और वो उन्हें एक कॉटेज बताता है। फिर वो वहाँ पे दोनों खुशी खुशी रहती हैं, वहाँ पे बहुत ही मस्ती से अपनी लाइफ बिता रही होती हैं। पर रोजालिन को कई बार ओरलैंडो की याद आती है, अपने लवर की याद आती है उसको। और जो ओरलैंडो है उसका एक भाई होता है ओलिवर, जो कि उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, उससे नफ़रत कर रहा होता है। जब ओरलैंडो के फादर की मृत्यु होती है तो वो ओलिवर को कहते हैं कि तुम उसकी देखभाल करना, उसको अच्छे से रखना। पर जो ओलिवर है उसके बिल्कुल भी परवाह नहीं करता, उससे कुछ भी पढ़ाता नहीं है, कुछ नहीं करता। पर जो ओरलैंडो है वो बहुत ही टैलेंटेड होता है, वो खुद ही सब कुछ सीख लेता है। तो ये रेसलिंग का मैच भी ओलिवर ने ही रखवाया था ताकि ओरलैंडो जो है वो उसमें मर जाए और जो सारी प्रॉपर्टी है वो उसी की हो जाए, ओरलैंडो को कुछ देना ना पड़े। तो जब ओलिवर को पता चलता है कि वो तो जीत गया और वापस घर आ रहा है तो उसको और भी बहुत गुस्सा आता है और वो प्लानिंग करता है कि उसको मार दें। तो ये सारी बातें एक बूढ़ा आदमी जो कि उसके फादर का बहुत ही वफादार होता है वो सुन लेता है और जाकर ओरलैंडो को बता देता है। अब ये ओरलैंडो और बूढ़ा आदमी दोनों जंगल की ओर निकल जाते हैं और फिर जंगल में उनको कुछ भी खाने के लिए नहीं मिलता। बूढ़ा आदमी कहते हैं मैं तो बहुत थक गया हूँ, अब मेरे से चला नहीं जाता। तो ओरलैंडो कहते हैं कि तुम यहाँ एक पेड़ के नीचे बैठो, मैं तुम्हारे लिए कुछ ढूंढ के लाता हूँ। तो जब वो ओरलैंडो ढूंढने जाते हैं तो उसे वहाँ पे वो वैनिश ड्यूक मिलता है जिसको कि फ्रेडरिक ने निकाल दिया था, जो रोजालिन का बाप होता है। तो ओरलैंडो उससे कहते हैं कि तुम ये खाना छोड़ दो, ये मैं खाऊंगा, और उन पे हमला करने की कोशिश करता है। तो जो ड्यूक होता है वो उससे कहते हैं कि तुम्हें खाना चाहिए तो तुम आराम से बैठ के खा लो। तो इस पर जो ओरलैंडो होता है वो एकदम चुप कर जाता है। वो कहता है कि मुझे तो लगा था कि सारे जो जंगल में होते हैं वो असभ्य लोग ही रहते हैं, पर तुम तो बहुत अच्छे हो। तो इस पर जो ड्यूक होता है वो उससे कहते हैं कि तुम आराम से बैठ के खाना खा लो। पर वो ओरलैंडो कहते हैं कि मेरे साथ एक बूढ़ा आदमी है, पहले उसको खाना देना ज़रूरी है। तो वो ड्यूक उसे कहते हैं कि ठीक है तुम ये खाना ले जाओ। तो फिर जब ओरलैंडो वापस ड्यूक के पास आता है तो ड्यूक उससे पूछता है कि तुम कौन हो। तो ओरलैंडो बताता है कि मैं सर रोलैंड डी बॉय का छोटा लड़का हूँ। तो ये सुन के वो ड्यूक बहुत खुश होता है क्योंकि वो उसके फ्रेंड का, बहुत अच्छे फ्रेंड का बेटा होता है। तो वो उससे कहते हैं कि तुम जब चाहो यहाँ पे आ सकते हो और खाना खा सकते हो और आराम से यहाँ पे रह सकते हो, क्योंकि तुम मेरे बेटे जैसे ही हो। पर जो ऑरलैंडो है वो कई बार बहुत दुखी हो जाया करता था जब उसे रोजालिन की याद आती थी। तो फिर वो क्या करता था कि वो जंगल में सारे पेड़ों के ऊपर रोजालिन रोजालिन का नेम लिखता रहता था और नीचे वो लव सोनेट प्यार की कविताएं लिखता था।
तो जब रोजालिन और सीलिया पेड़ के ऊपर रोजालिन का नेम लिखा देखती है तो वो बहुत हैरान होती है कि पेड़ों के ऊपर कौन रोजालिन का नेम लिख रहा है।
तो फिर एक बार गैनीमेड, एलिना और ऑरलैंडो आपस में मिलते हैं और ऑरलैंडो उनको अपनी लव स्टोरी बताता है। तो रोजालिन बहुत खुश होती है ये सब सुन के कि उसका लवर उसको कितना प्यार करता है। पर वो उसे कहती है कि अपनी जो आइडेंटिटी है वो शो नहीं करती। वो उसे कहती है कि तुम्हें काउंसलिंग की ज़रूरत है, तुम मेरी कॉटेज में आ जाया करो और हम एक एक्टिंग किया करेंगे, तो और मैं रोजालिन बन जाया करूँगी और तुम मुझसे वो प्यार वाली बातें किया करना।
अब ऐसा रोज़ चलता था। ऑरलैंडो जो है वो गैनीमेड और एलेना की कॉटेज पे रोज़ जाता था और वो तीनों मिलके नाटक किया करते थे। जो गैनीमेड थी वो रोजालिन बना करती थी, जो खुद थी ही रोजालिन, पर ऑरलैंडो को इसके बारे में नहीं पता था। तो एक दिन क्या होता है, जब ऑरलैंडो उनकी कॉटेज पे जा रहा होता है तो रास्ते में उनको ए, एक आदमी पड़ा हुआ मिलता है पेड़ के नीचे सोया हुआ, और जो एक लॉयन होता है उस पर अटैक करने के लिए तैयार खड़ा होता है। तो वो क्या करता है, जो ऑरलैंडो है जब वो पास जाके देखता है तो उससे पता चलता है कि वो खुद उसका भाई ओलिवर ही था। तो फिर वो कहते हैं, पहले तो सोचता है कि मैं इसको क्यों बचाऊं, इसने मेरे साथ इतना बुरा किया, पर फिर वो कहते हैं कि नहीं ये मेरा भाई है। तो उसके ब्रदरहुड लव के कारण वो उसको लॉयनेस को आ, मारता है, उसके साथ लड़ाई करता है और वो खुद भी जख्मी हो जाता है। जब ओलिवर उठ के देखता है उसको लड़ते हुए तो उसको अपने किए पे बहुत शर्मिंदगी महसूस होती है कि मैंने इसके साथ क्या किया, पर ये मेरी फिर भी जान बचा रहा है। तो फिर ओलिवर उसके आगे रिपेंटेंस फील करता है, उससे माफ़ी मांगता है। तो फिर दोनों भाई मिल जाते हैं और ऑरलैंडो उसको ड्यूक की कॉटेज पे लेके जाता है। और फिर जो ऑरलैंडो तो अब जख्मी होता है तो वो ओलिवर को कहते हैं कि आज मैं गैनीमेड और एलेना की कॉटेज पे नहीं जा पाऊँगा और तुम वहाँ पे जाओ और उनको सारी स्टोरी बताओ कि ऐसे ऐसे हुआ। तो जब ओलिवर वहाँ पे जाता है तो उनको सारी स्टोरी जब बताता है वो ऑरलैंडो के बारे में जो भी हुआ, तो जो सीलिया है वो उसके साथ प्यार में पड़ जाती है, मतलब फर्स्ट साइड लव हो जाता है उसको। अब एलिना की अच्छी अच्छी बातें सुन के ओलिवर को भी उससे प्यार हो जाता है। और फिर जो गैनीमेड और एलिना है वो ओलिवर को कहते हैं कि तुम ऑरलैंडो को जाके बोल दो कि हम तुमसे मिलने आ रहे हैं। और जो गैनीमेड होती है वो बहुत दुखी होती है ऑरलैंडो की ये हालत देख के। तो जब ओलिवर जाके ऑरलैंडो को बताता है कि तुम्हें वो मिलने आ रही है, और ये भी वो बताता है कि जो गैनीमेड के साथ एक लड़की रह रही है, मुझे लगता है कि मुझे उससे प्यार हो गया है और शायद वो भी मुझसे प्यार करती है और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ जितनी जल्दी हो सके। तो ये सुन के ऑरलैंडो भी बहुत खुश होता है। वो कहते हैं कि जल्दी क्या, तुम कल ही उससे शादी कर लेना। अब नेक्स्ट डे जब गैनीमेड और एलिना उसकी ओरलैंडो या ड्यूक की कॉटेज पे आती हैं तो जो ओलिवर है वो अपने प्यार का इजहार करता है सीलिया को, तो वो मान जाती है, जो एलिना होती है वो मान जाती है। तो फिर वो कहते हैं कि हम कल ही शादी कर लेंगे। तो उसके बाद जो ऑरलैंडो होता है वो भी सोचता है कि इनकी शादी हो रही है, काश रोजालिन होती, मेरी भी उससे शादी हो जाती। तो गैनीमेड कहती है कि मेरे पास एक जादुई शक्ति है, अगर तुम चाहते हो रोजालिन से शादी करना तो मैं कल रोजालिन को तुम्हारे पास ले आऊँगी और तुम फिर तुम्हारी भी शादी हो जाएगी। तो वो बहुत खुश होता है ऑरलैंडो। तो फिर नेक्स्ट डे जब सभी इकट्ठे होते हैं तो जो ड्यूक है वो भी बहुत खुश होता है कि आज ये मेरी बेटी को लेके आएगा वापस। तो फिर वो गैनीमेड जो है वो पूछती है ड्यूक से, अपने पिता से पूछती है कि क्या तुम खुश हो अपनी बेटी से मिलने के लिए? तो वो कहते हैं कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ। तो वो कहती है कि क्या तुम अपनी बेटी की शादी ऑरलैंडो से करने के लिए तैयार हो? तो वो कहते हैं हाँ मैं तैयार हूँ। तो फिर वो ऑरलैंडो से भी पूछते हैं कि क्या तुम रोजालिन से शादी करने के लिए खुश हो? तो वो कहते हैं कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ। तो फिर वो दोनों अंदर जाती है एलिना और गैनीमेड, और अंदर से जो एलिना है वो भी बहुत अच्छी ड्रेस पहन के आती है और जो गैनीमेड है वो भी अपना लुक चेंज करके बिल्कुल एक लड़की के भेस में रोजालिन बन के बाहर आती हैं दोनों। तो सभी उनको देख के बहुत हैरान हो जाते हैं। तो फिर ड्यूक और रोजालिन आपस में दोनों बाप बेटी मिलते हैं, वो एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं और फिर रोजालिन और ऑरलैंडो की भी शादी हो जाती है और लीवर और सीलिया की भी शादी हो जाती है। तो इसके बाद एक मैसेंजर आता है जो कि बताता है कि तुम्हारे लिए खुशखबरी की बात है, जो फ्रेडरिक है उसने आपको तुम्हारा राज वापस दे दिया है, अब तुम वापस खुशी खुशी वहाँ पे जा सकते हो क्योंकि उसका हार्ट चेंज हो गया है। जब वो अपनी बेटी सीलिया को ढूंढने के लिए बाहर निकला था तो उसे फॉरेस्ट ऑफ एडन में निकला था, तो फॉरेस्ट ऑफ एडन में उसे एक साधु मिला था जिसने उसे बोला कि तुमने पहले भी बहुत गलत किया अपने ब्रदर को निकाल के और अब भी बहुत गलत करने जा रहे हो। तो फिर वो ऐसी ऐसी बातें बोलता है कि उसका हार्ट जो है फ्रेडरिक का चेंज हो जाता है और फिर वो कहते हैं कि मैं तो अभी यहाँ साधु के कॉटेज में ही रहूँगा और तुम उनको जाके बोल दो कि तुम अपना राज वापस ले सकते हो। तो ये सुन के वो बहुत खुश होते हैं और इस तरह इस स्टोरी की हैप्पी एंडिंग होती है। नेक्स्ट हम एक और प्ले देखते हैं शेक्सपियर का, antony and cleopatra. ये स्टोरी है मार्क एंटनी जो कि रोम का बादशाह है और रोम के तीन बादशाह हैं, एक ऑक्टेवियस सीजर और दूसरा लेपिडस और तीसरा एंटनी। ये तीनों रोम के किंग हैं। तो पर जो एंटनी है वो क्लियोपेट्रा जो कि इजिप्ट की रानी है उससे प्यार करता है और वो रोम से ज़्यादा इजिप्ट में ही अपना सारा टाइम गुजारता है क्योंकि वहाँ पे क्लियोपेट्रा रहती है। तो ये बात जो बाकी के दो बादशाह हैं रोम के उनको अच्छी नहीं लगती। वो कहती है कि एंटनी सारा टाइम इजिप्ट में बिताता है अपनी ड्यूटी छोड़ के और उससे बिल्कुल भी परवाह नहीं है अपनी ड्यूटी की। यहाँ तक कि एंटनी शादीशुदा होता है पर उसका जो अफेयर है वो क्लियोपेट्रा के साथ चल रहा होता है। पर एक दिन क्या होता है, एंटनी के पास एक मैसेंजर आता है उसे मैसेज देने कि एंटनी की वाइफ जो फुल्विया है उसकी मौत हो गई है। और दूसरी बात वो ये बताता है मैसेंजर कि जो पॉम्पी है उसने आ, रोम के खिलाफ बगावत कर दी है, मतलब वो लड़ाई करना चाह रहा है, अटैक करना चाह रहा है रोम के ऊपर। तो पॉम्पी जो है वो एंटनी का दुश्मन होता है और वो बहुत ही जल्द रोम पर अटैक करने वाला होता है। तो ये खबर सुन के एंटनी कहते हैं कि वो वापस रोम जाकर हालात को संभालेगा। और फिर जो बाकी के दोनों राजा होते हैं वो भी बहुत फिक्र में होते हैं। दोनों कहते हैं कि एंटनी को ज़रा भी परवाह नहीं है अपनी ड्यूटी की और यहाँ पे पॉम्पी अटैक करने वाला है और वो वहाँ पे क्लियोपेट्रा के साथ बैठा हुआ है। तो जब एंटनी वापस रोम में आता है तो ऑक्टेवियस और एंटनी दोनों की आपस में लड़ाई हो जाती है, पर लेपिडस उनको शांत करवाता है कि ये टाइम आपस में लड़ने का नहीं है, उधर पॉम्पी अटैक करने वाला है तो हमें सबको मिलकर इसका सामना करना होगा। तो जो ऑक्टेवियस सीजर होता है वो अपनी बहन ऑक्टेविया की शादी एंटनी से करवा देता है ताकि जो एंटनी है उसका सारा ध्यान रोम में ही रहे, वो वापस क्लियोपेट्रा के पास ना जाए। पर एंटनी का एक बहुत अच्छा फ्रेंड होता है एनोबार्बस। उसका मानना होता है कि ऑक्टेविया से शादी करने से कुछ नहीं होगा, जब एंटनी ने इजिप्ट जाना होगा वो चला ही जाएगा क्योंकि वो क्लियोपेट्रा के प्यार में पागल हो चुका है और उससे शादी करने से ऑक्टेविया से कोई फ़ायदा नहीं होगा। और ये बात जब क्लियोपेट्रा को इजिप्ट में पता चलती है कि एंटनी ने शादी कर ली है तो वो उसे बहुत गुस्सा आता है और बहुत जेलस फील होती है। पर जब उसे पता चलता है कि ऑक्टेविया इतनी सुंदर नहीं है तो वो बहुत खुश होती है कि वो एंटनी को फिर वापस अपने पास ले ही आएगी। और इधर एंटनी, पॉम्पी, लेपिडस और ऑक्टेवियस सीजर में एक मीटिंग होती है और सारा मामला बिना लड़ाई किए ही सुलझ जाता है। तो इसके बाद एंटनी अपनी वाइफ ऑक्टेविया को लेके एथन चला जाता है। तो उसके बाद जो बाद क्या होता है, जो ऑक्टेवियस सीजर होता है वो अपना वादा तोड़ देता है जो उन्होंने प्रॉमिस किया होता है ना लड़ने का, और वो अपना वादा तोड़ के पॉम्पी के साथ फिर से लड़ाई करने लग जाता है। और जबकि वो उस रात पार्टी चल रही होती है तो सारे शराब के नशे में होते हैं, तो इस कारण जो ऑक्टेवियस सीजर है वो पॉम्पी को हरा देता है और वो सारा ब्लेम लेपिडस के ऊपर लगा देता है कि उसने ही मुझे कहा था कि कोई बात नहीं लड़ लेते हैं, और लेपिडस को वो जेल में भिजवा देता है। जब एंटनी को वहाँ पे ये मैसेज मिलता है तो उससे बहुत गुस्सा आता है। तो ऑक्टेविया जो है वो उसे शांत करती है कि नहीं मेरा भाई ऐसा नहीं है, तो मैं तुमसे भी उतने प्यार करती हूँ और अपने भाई से भी इतने प्यार करती हूँ। तो फिर वो एंटनी को बहुत गुस्सा आता है, तो वो कहता है कि ठीक है फिर तुम जाके अपने भाई ऑक्टेवियस को समझाओ। तो वो उसे भाई को समझाने के लिए रोम भेज देता है ऑक्टेविया को और ख़ुद वो क्लियोपेट्रा के पास चला जाता है। तो जब ऑक्टेवियस को पता चलता है कि एंटनी ने उसकी जो बहन है उसके साथ अच्छा ट्रीट नहीं किया तो उसे बहुत गुस्सा आता है और वो अपनी आर्मी को तैयार करता है इजिप्ट में एंटनी के साथ लड़ने के लिए। इधर एंटनी और क्लियोपेट्रा भी अपनी आर्मी को तैयार करते हैं इजिप्ट में और वो उन्होंने जो लड़ाई है वो समुंदर में लड़नी होती है। तो एंटनी को सारे मना भी करते हैं कि समुंदर में मत लड़ो, वो अच्छा नहीं होगा, पर एंटनी नहीं मानता। तो जब आ, वो समुंदर में लड़ाई कर रहे होते हैं, एक साइड ऑक्टेवियस सीजर की आर्मी होती है और एक साइड से इजिप्ट की आर्मी लेके एंटनी और क्लियोपेट्रा आते हैं। तो बीच में क्या होता है कि एक अचानक जो क्लियोपेट्रा है वो अपना जहाज़ लेके वापस जाने लगती है। तो जब एंटनी ये देखता है तो वो भी उसके पीछे जाने लगता है कि इसको क्या हुआ। तो जब वो उसके पीछे जाने लगता है तो वो लड़ाई हार जाता है, क्योंकि जब राजा ही जा रहा है तो उसकी आर्मी जो है वो भी अपने हथियार फेंक देती है, वो क्या करेगी फिर। तो इस तरह से एंटनी जो है वो लड़ाई हार जाता है। तो बाद में वो क्लियोपेट्रा के ऊपर बहुत गुस्सा करते हैं कि तुम्हारी वजह से मैं लड़ाई हार गया। पर थोड़ी देर बाद वो फिर से शांत हो जाता है क्योंकि वो क्लियोपेट्रा को बहुत प्यार करता होता है, तो वो उसे माफ़ कर देता है। अब जो एंटनी का फ्रेंड है एनाबार्बस, उससे भी लगता है कि एंटनी तो पागल हो गया है क्लियोपेट्रा के प्यार में, वो भी जाके ऑक्टेवियस सीजर के साथ मिल जाता है एंटनी को छोड़ के। अब जो जो एंटनी और क्लियोपेट्रा है अब वो ऑक्टेवियस सीजर के गुलाम होते हैं, तो उन्हें उनकी बात माननी होगी। तो जो सीजर है वो क्लियोपेट्रा से को एक ऑफ़र करता है कि तुम एंटनी को छोड़ दो। तो जो क्लियोपेट्रा होती है वो भी इसको सीरियस लेती है इस ऑफ़र को। तो जो एंटनी होता है वो फिर से उसे बहुत गुस्सा होता है कि तुम धोखेबाज हो, पर थोड़ी देर बाद वो फिर से शांत हो जाता है क्योंकि वो उससे प्यार करता होता है, तो फिर से वो उसको माफ़ कर देता है। अब एंटनी और सीजर में दूसरी लड़ाई होती है जिसमें कि एंटनी जीत जाता है। सबको लग रहा होता है कि एंटनी हारेगा, पर वो जीत जाता है। तो ये देख के फिर बाद में एनाबार्बस है उसको भी दुख होता है कि मैंने क्यों उसका साथ छोड़ा।
अब एनाबार्बस जो है उसकी भी मृत्यु हो जाती है। फिर एंटनी और सीजर में दोबारा तीसरी लड़ाई होती है। इस बार जो इजिप्ट के जहाज़ होते हैं वो एंटनी को धोखा दे देते हैं, वो बीच में ही छोड़ के लड़ाई को चले जाते हैं, जिससे कि एंटनी हार जाता है। इस बार तो एंटनी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो कहता है कि मैं क्लियोपेट्रा को मार दूंगा। इस बार वो, अ, उसे मारने की कसम खाता है। तो क्लियोपेट्रा जो है वो एक मोन्यूमेंट में जाके छिप जाती है और वो एक अफवाह फैला देती है कि उसने खुदकुशी कर ली है। जब एंटनी को ये पता चलता है तो उसे बहुत दुख होता है और वो सोचता है कि अब मैं भी मर जाऊंगा। तो वो खुद अपनी तलवार पर गिरकर घायल हो जाता है और पूरी तरह से मरता नहीं है, घायल हो जाता है और उसे फिर क्लियोपेट्रा के पास लेके जाते हैं और वहाँ पे वो अपना दम तोड़ देता है। तो फाइनली जो क्लियोपेट्रा है वो, अ, जो ऑक्टेवियस सीजर है उसकी गुलाम बन जाती है। अब जो ऑक्टेवियस सीजर है वो उससे, अ, लोगों के बीच में डिस्प्ले करने की सोच रहा होता है, तो ये क्लियोपेट्रा को पता चल जाता है और वो उससे बचने के लिए बहुत सारे जहरीले सांपों से कटवा के खुद भी मर जाती है। अब हम नेक्स्ट स्टोरी देखते हैं शेक्सपियर के cymbeline. इसमें जो cymbeline है वो ब्रिटेन का किंग होता है और वो एक ऐसी विमन से शादी कर लेता है जो एक एरोगेंट, जिसका एक एरोगेंट सन होता है क्लॉटन। तो जो cymbeline है उसकी एक ब्यूटीफुल डॉटर होती है इमोजिन, तो वो उसकी शादी क्लॉटन से करवा देता है। पर जो, अ, इमोजिन होती है वो सीक्रेटली एक poor but worthy man Posthumus Leontes से शादी कर लेती है। तो जो cymbeline है वो पोस्टमस को बैनिश करके रोम भेज देता है ब्रिटेन से निकाल के। तो, अ, अलग होते टाइम जो इमोजिन है वो उसे एक डायमंड रिंग देती है और पोस्टमस उसे एक ब्रेसलेट देता है। अब पोस्टमस को यहाँ पे एक आदमी मिलता है लैकिमो, जो कि विलन है, और वो उससे आर्ग्यू करता है पोस्टमस से कि women can't be faithful, he can seduce his wife Imogen. वो कहते हैं कि मैं तुम्हारी वाइफ को सेड्यूस कर सकता हूँ कि जो विमन होती है वो लॉयल नहीं होती, फेथफुल नहीं होती, वो कभी भी डेडिकेटेड नहीं होती।
तो इस पर पोस्टमस कहते हैं कि ठीक है, आजमा कर देख लेते हैं। तो जब लैकिमो ब्रिटेन में पहुंचता है तो उसे पता चलता है कि he can't seduce Imogen, she is really faithful and dedicated to her husband. तो जब उसे ये पता चलता है कि वो उसको नहीं सेड्यूस कर सकता तो फिर वो एक प्लान बनाता है और इमोजिन को कहता है कि तुम एक रात के लिए एक बॉक्स को अपने कमरे में रख लो। तो जब वो रखने के लिए तैयार हो जाती है तो वो खुद उस बॉक्स में छिप जाता है और जब रात को इमोजिन सो जाती है तो वो उस बॉक्स से बाहर आता है और इमोजिन का रूम अच्छे से चेक करता है और ये भी देखता है कि उसके ब्रेस्ट के नीचे एक मॉल है। तो वो इमोजिन की जो आर्म पे ब्रेसलेट होता है जो उसे पोस्टुमस ने दिया होता है वो भी चुरा लेता है। तो जब लैकिमो वापस पोस्टुमस के पास जाता है तो उसे सारी डिटेल बताता है about her body and about her room. Now Posthumus wants to take revenge from her wife. तो जब ये सारी बात फसैनियों को पता चलती है तो कि जो पोस्टुमस है वो इमोजिन को मारना चाहता है, तो वो इमोजिन को जाके बोलता है कि तुम यहाँ से भाग जाओ, ऐसे ऐसे हुआ है। तो इस पर जो इमोजिन है वो अपने कपड़े बदलकर लड़की की वेशभूषा में आ जाती है और जाकर एक केव में छुप जाती है। वहाँ पर उसे एक कुछ कच्चा मीट मिलता है तो उसको भूख लगी होती है, वो खा लेती है उसको। फिर उसी जो केव होती है उसमें तीन आदमी जो रहते हैं वो आते हैं अपने गुफा में वापस जब। तो ये जो तीन आदमी होते हैं इनमें से एक ब्लैरियस होता है जो कि वही आदमी है जिसने एक बार cymbeline के दोनों बेटों को चुरा लिया था। तो ये अब जंगल में रह रहे होते हैं, इनको वो जंगल में ले आता है और अपने बेटों की तरह ही उनको ट्रीट करता है। तो इन दोनों लड़कों में से एक का नाम वो पोलिडर और दूसरे का कार्डवेल रखता है, पर उनके असली नेम तो कोई और होते हैं। अब इमोजिन को ये नहीं पता होता कि ये दोनों उसके भाई हैं। तो जब वो गुफा में आते हैं तो इमोजिन उससे उनसे कहती है कि सॉरी मैंने आपका मीट खा लिया, मैं इसके लिए पे करने को तैयार हूँ। पर वो उन उनको इमोजिन को देख के बहुत अच्छा फील होता है कि कितना सुंदर लड़का है। तो वो उससे कहते हैं कि कोई बात नहीं, तुम जितनी देर यहाँ पे रहना चाहते हो तुम रह सकते हो और यहाँ पे खाना भी खा सकते हो। अब एक बार जब वो शिकार पे जाते हैं तो जो इमोजिन है उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं होती, तो वो केव में ही रहती है। तो आ, वो तीनों शिकार पे जाते हैं। तो जब इमोजिन अपने घर से निकले थे तो फसैनियो ने उसको एक मेडिसिन दी थी और वो मेडिसिन थी तो नींद की, पर फसैनियो को नहीं पता था। तो इसने इमोजिन क्या करती है, वो मेडिसिन ले लेती है और वो गहरी नींद में चले जाती है। तो जब ये तीनों आके उसको देखते हैं तो उन्हें लगता है कि वो मर गई है क्योंकि वो गहरी नींद में होती है। तो फिर वो जाके जंगल में एक जगह पे उसका अंतिम संस्कार कर देते हैं, मतलब उसको दबा के उसके ऊपर फूल वगैरह डाल देते हैं। तो जब थोड़ी देर बाद इमोजिन को होश आता है तो वो अपने ऊपर से सारे फूल वगैरह हटाती है और देखती है कि मैं यहाँ कहाँ पे आ गई हूँ। फिर जब उसे आसपास कोई नहीं दिखता तो वो सोचती है कि मैं जो गुफा में रही थी शायद वो एक सपना ही था। तो फिर वो वापस जाने के लिए सोचती है मेलफ्रेड हेवन की ओर कि मैं इटली वापस चली जाऊंगी।
अब दूसरी साइड क्या होता है, जो रोमन एम्परर होता है अगस्टस सीजर, वो ब्रिटेन पर हमला करने हमला करने के लिए अपनी आर्मी को तैयार कर लेता है। अब रोमन आर्मी के साथ पोस्टुमस भी आता है ब्रिटेन पर, वो सोचता है कि मैं आ तो रोमन आर्मी के साथ रहा रहा हूँ, पर मैं लड़ूंगा ब्रिटेन की ओर से। तो जब वो जंगल में एंटर होती है रोमन आर्मी, तो जंगल में उन्हें इमोजिन मिलती है जिसने लड़के का भेस बदला होता है और अपना नाम फिडेल बताता है। तो जब वो उसे पकड़ के रोमन जनरल के पास लेके आते हैं तो वो उसके बातों से बहुत प्रभावित होता है रोमन जनरल, और उसे अपना अटेंडेंट या पेज बना लेता है। और इधर जो जंगल में ब्लैरियो और उसके बेटे भी रह रहे होते हैं, जब उनको भी पता चलता है कि रोमन आर्मी ब्रिटेन में लड़ाई के लिए आई है तो वो भी कहते हैं कि हम ब्रिटेन की ओर से लड़ेंगे। अब रोम और ब्रिटेन के बीच में बहुत घमासान युद्ध होता है, बहुत बड़ी लड़ाई होती है, जिसमें कि जो पोस्टुमस है और ब्लैरियस और उसके दो बेटे हैं जो कि असल में cymbeline के ही बेटे हैं, वो बहुत ज़्यादा वीरता से लड़ते हैं और उन्हीं की वजह से जो ब्रिटेन है उसको जीत मिलती है और रोम हार जाता है। तो फिर बाद में जो रोम के जो जीवित बचते हैं सारे, तो उनको प्रिजनर ऑफ वार के रूप में cymbeline के आगे पेश किया जाता है। तो उस टाइम राजा के आगे सभी प्रेजेंट होते हैं, पॉलीडर, कार्डेवल, ब्लैरियस और फिडेल जिसने, और जो कि खुद इमोजिन है, पोस्टुमस और लैकिमो या याशिमो जिसने सारा षड्यंत्र ये रचा था, जिसने पहले आ, उसको इमोजिन को सिड्यूस करने की ट्राई की थी पोस्टुमस से बोल के। अब जो रोमन जनरल लूसियस होता है वो राजा से या cymbeline से कहता है कि आ, मुझे पता है तुम प्रिजनर ऑफ वॉर को मार देते हो, पर तुमसे मैं एक रिक्वेस्ट करता है कि करता हूँ कि ये जो फिडेल है ये ब्रिटेन का ही नागरिक है एक, इसने मेरा बहुत अच्छे से ध्यान रखा था, इसको तुम नहीं मारना। तो जब राजा उसकी ओर देखता है तो उसे उसका चेहरा थोड़ा जाना पहचाना सा लगता है फिडेल का, और वो उसकी ओर देख के उसे बहुत अच्छा फील होता है। तो वो कहते हैं कि ठीक है, अगर तुम इतना कहते हो तो मैं इसे छोड़ देता हूँ और तुम्हारी इसके प्रति अच्छी बातें सुन के मुझे अच्छा लगा, और मैं इसको एक वरदान देता हूँ कि ये कुछ भी मांगना चाहे ये मेरे से मांग सकता है। तो इस पर जो फिडेल है वो कहती है, उससे पहले रोमन जनरल कहते हैं कि तुम्हें वरदान मिला है तो तुम ऐसे मत मांगना कि मेरी जान मांग लेना, जो तुम मांगना चाहता हो चाहते हो मांग लो। तो जब वो फिडेल कहता है कि आ, मेरे पास एक और इम्पोर्टेंट काम है, तो वो कहते हैं कि यहाँ पे जो इयाशिमो या लैकिमो खड़ा है उससे पूछो कि इसके जो हाथ में रिंग है वो कैसे आई।
तो जब वो लैक्यूमो से ये फोर्स करके पूछते हैं तो वो डर जाता है और वो सारी बात बता देता है कि कैसे कैसे मैं इमोजिन के रूम में एंटर हुआ और कैसे मैंने प्लानिंग की थी। तो ये सब सुन के पोस्टमस को बहुत दुख महसूस होता है कि मैंने कैसे इमोजिन अपने वाइफ के ऊपर शक किया और मैंने उसे मरवाने का ऑर्डर दे दिया। तो वो राजा के आगे गिड़गिड़ाता है, उससे माफ़ी माँगता है, मतलब कि मुझे मार दो। तो जो इमोजिन होती है उससे रहा नहीं जाता, वो अपने असली भेस में आ जाती है और जिसे देख के कि पोस्टमस बहुत खुश होता है। और फिर इमोजिन अपनी सारी बात बताती है और जो cymbeline है वो भी अपनी बेटी को देख के बहुत खुश होता है। तो इसके साथ ही जो ब्लैरियस है वो भी सारा कुछ बता देता है कि कैसे cymbeline ने उसे वैनिश किया था, तो उसने गुस्से में आके उसके दोनों बेटों को चुरा लिया था। अब जो cymbeline है वो उसे भी माफ़ कर देता है और सभी मिल मिल जाते हैं आपस में, और वो जो रोमन जनरल होता है उसे भी छोड़ दिया जाता है। और रोम और ब्रिटेन के बीच में एक संधि होती है कि वो आपस में कभी नहीं लड़ेंगे, और ये संधि बहुत टाइम तक, काफ़ी सालों तक मेंटेन भी रहती है।
तो that's all for today's video. Next summary हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। Thanks for watching my video. Have a great day.